लीजिए स्टूडेंट्स, अब आपके सामने लेकर के आ चुका हूं कक्षा 10वीं हिंदी का सेट नंबर सेकंड। इस वीडियो को मैं स्टार्ट करूं उसके पहले एक घटना सुन लो, एक कहानी सुन लो जो आज मेरे साथ हुआ था। देखिए क्या हुआ, मेरे घर के सामने एक मोटू सा गोलू मटोलू सा लड़का टहल रहा था। जैसे मैं घर से बाहर निकला, मुझे देखते ही फौरन उसने हाथ हिलाया, बोला हेलो भैया, भैया सुनिए, मुझे ना आपसे एक काम था, मैं आपके घर ही आने वाला था, अच्छा हुआ आप स्वयं बाहर आ गए। मैं बोला हाँ भाई बताओ क्या काम है। उसने बोला भैया जब आप यूट्यूब चैनल में वीडियोस अपलोड करते हैं तो आपके क्वेश्चन पेपर में स्पष्ट रूप से लिखा होता है अभ्यास प्रश्न पत्र, और अदर यूट्यूब चैनल में जो वीडियोस आते हैं उसमें लिखा होता है हंड्रेड परसेंटेज असली पेपर, असली पेपर वायरल, नहीं आया तो हम फांसी लगा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो एक बात बताइए भैया, क्या सच में उनके पास रियल पेपर आ गया है या फिर केवल बेवकूफ बनाया जा रहा है? इतना ही नहीं, उसने ये भी बोला कि बहुत सारे चैनल में मैंने ऐसा भी देखा है कि कोड लिख दिए हैं कि सेंटर कोड 412, जो कुछ हो एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो मुझे कुछ दिखा रहा था, स्क्रीनशॉट रखा था तो, है ना, तो वो मुझे सब बताया। मैं बोला देख यार, अगर तुझे Middle Education के ऊपर भरोसा है तो तू सारे चैनल को देखना बंद कर दे, और अगर Middle Education के ऊपर भरोसा नहीं है तो सब जगह तू भटक। देख भाई, जितने भी क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड करा रहे हैं हंड्रेड परसेंटेज फेक है, आपको बेवकूफ बनाया जा रहा है। मैं बोला तू एक काम कर, जिसने अभी गणित का वीडियो डाल दिया ना, तो गणित के पेपर का स्क्रीनशॉट ले ले, अभी से लेके रख ले, और जब तेरा एग्जाम आए तू मैच कर लेना। अगर मैच हो गया ना एक भी क्वेश्चन, तो भाई मैं क्या ही बोलूं। तो बोला भैया मतलब वो फेक डालते हैं क्या? देख भाई, मैं ये नहीं बोलूंगा फेक डालते हैं रियल डालते हैं, लेकिन इतना मैं बोलूंगा कि फालतू के बहकावे में मत पड़ो, तुम अपने बुक से पढ़ाई करो अगर तुम टॉप करना चाहते हो। और मैं तुम्हारे प्रैक्टिस के लिए दो सेटों में प्रैक्टिस पेपर प्रोवाइड करा ही रहा हूं, वहां से पढ़ो, फायदा मिलेगा। क्योंकि चाहे कहीं से भी हो भाई, कहीं से कोई बच्चा हो, किसी भी स्कूल से हो, सब स्कूल में यहीं से क्वेश्चन आएंगे जो मैं प्रैक्टिस पेपर दे रहा हूं। और यह केवल प्रैक्टिस पेपर है, पूरे क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे, लेकिन हाँ बहुत सारे 70 से 80% क्वेश्चन सेम टू सेम देखने को मिलेगा। बस तू दोनों सेट को देख लेना। बोला अच्छा कि भैया मेरे डाउट को तुमने आउट कर दिया, भाई बहुत कंफ्यूजन था भैया, मैं रात भर ही सोचता था कि यार भैया तो ऐसा डाल रहे हैं लेकिन अदर चैनल में तो कुछ अलग ही आता है, तो मैंने उसके डाउट को आउट किया। अब देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको भी क्लियर कर देता हूं, अगर आप अभी भी बहकावे में हो तो बहकना भटकना बंद कर दो भाई, कोई रियल नहीं है, सब बहकावा है। और तुम भी अभी से स्क्रीनशॉट लेकर रख लो, मिला लेना अगर एक भी क्वेश्चन मिल जाए तो।
चलिए चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर कोई स्टूडेंट इस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना चाहता है, चाहे सेट नंबर ए हो या बी हो, तो प्लीज लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। फुल सोल्यूशन का पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अपने क्वेश्चन के सभी आंसर्स को समझने का प्रयास करते हैं लाइव हमारे द्वारा। देखो हमारा छठवां नंबर कहता है कि ओज गुण किसे कहते हैं, उदाहरण से समझाओ। तो देखो यार, ऐसा कोई काव्य जिसको पढ़ने से तुम्हारे शरीर में एक अलग ऊर्जा आ जाए, जोश आ जाए, बस उसी को ओज गुण कहते हैं। और इसके उदाहरण के लिए तुम कोई भी काव्य लिख देना जो तुम्हारे राष्ट्रभक्ति के लिए है, ठीक, या देशभक्ति के लिए कोई गाना दो लाइन लिख दो, तुम्हारा उदाहरण कंप्लीट हो जाएगा। अथवा कहता है माधुर्य गुण किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। माधुर्य गुण का मतलब यह है बेटा कि ऐसा कोई काव्य पढ़ो जिसको पढ़ने के बाद तुम्हारा हृदय द्रवित हो जाए, मतलब तुमको रोने आने लगे, बस वो तुम्हारा कहलाएगा मधुर गुण। और इसका उदाहरण यहाँ पर लिखा गया है। तो ये रहा मधुर का, ये रहा ओज का। और ओज के एग्जाम्पल मैंने तुमको बता दिया, कोई भी तुम राष्ट्रीय गीत लिख दो, दो लाइन तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा, जैसे यहाँ पे राष्ट्रीय गीत लिखा गया है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। सातवां नंबर कहता है को गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग निहित है। मतलब गोपियों ने उद्धव को भगवान क्यों कहा है? तो गोपी ये कहती थी कि वाह उद्धव, तुम श्री कृष्ण के पास रहने के बावजूद भी अभी तक कृष्ण भगवान के प्रेम में बंधे नहीं हो, ये तुम बहुत ही भाग्यशाली हो। अर्थात वो व्यंग मार रही थी, मतलब उसे चिढ़ा रही थी कि तुमसे अधिक भाग्यहीन कोई नहीं हो सकता, कि तुम कृष्ण के साथ हो फिर भी कृष्ण के प्रेम में नहीं पड़े हो, है ना। ये वो वाला प्रेम नहीं जो तुम समझ रहे हो, ये दूसरा प्रेम है, ये वो प्रेम है जो आपकी माता आपसे करती है, ठीक है। ये लड़का और लड़की का प्रेम नहीं है, इस चीज को ध्यान रखना। नेक्स्ट कहता है अथवा में उद्धव की व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। उद्धव की व्यवहार की तुलना किससे किससे की गई, तो ये लिखा है, ठीक है। उद्धव की व्यवहार की तुलना कमल पत्र से की गई है, ठीक है, जो पानी में रहकर भी गीला नहीं होता है। कमल का फूल देखियो ना, पानी में डुबा दो लेकिन कभी गीला नहीं होता है, तो इससे तुलना की गई है। मतलब कहा गया है कि तुम कृष्ण के साथ हो फिर भी उनके प्रेम में नहीं पड़े हो। नेक्स्ट कहता है गोपियों के अनुसार राजा का धर्म कैसा होना चाहिए। तो आइए देख लेते हैं इसका आंसर क्या लिखेंगे। तो ये रहा, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म होना चाहिए कि अपनी प्रजा को सताए नहीं बल्कि उसकी रक्षा करे, मतलब उसे त्रास को दूर करे। मतलब त्रास मतलब होता है कोई भी कठिनाइयां हो उसे दूर करे, तो इस प्रकार से गोपियां चाहती है। मतलब श्री कृष्ण भगवान से कह रहे हैं कि भाई यार तुम सताओ मत यार, हमें ललक है कि तुम हमारे पास आओ, हमसे चिपके चिपक के रहो, तो ये काम तुम करो, ठीक है। तो इस प्रकार से गोपियां कहती हैं। अथवा कहता है मर्यादा ना लही के माध्यम से कौन से मर्यादा ना रहने की बात कही जा रही है, ठीक है। तो आइए इस प्रश्न का उत्तर देख लेते हैं, इसका भी उत्तर मिलेगा आपको यहां पर। ये देखो, मर्यादा ना रही के माध्यम से कौन सी मर्यादा ना रहने की बात कही जा रही है। तो गोपियों को मानना है कि प्रेम प्रेम के बदले प्रेम ही दिए जाना चाहिए। श्री कृष्ण ने गोपियों को प्रेम के प्रेम के प्रतिदान में स्वयं ना आकर के प्रेम संदेश ना भेजकर प्रेम का मर्यादा तोड़ी है। मतलब गोपियां कह रही कि हम तो कृष्ण से बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन कृष्ण हमसे प्रेम नहीं करता है, ऐसा गोपियां कहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट कहता है नवा नंबर, परशुराम को, परशुराम के क्रोध करने पर लक्ष्मण ने धनुष के टूट जाने के लिए कौन कौन से तर्क दिया। मतलब जब राम भगवान धनुष को तोड़ दिए थे तो आपने देखा होगा कि परशुराम दौड़े चले आए और बहुत भला बुरा बोलने लगे, यार कौन है माई का लाल जिसने धनुष को तोड़ दिया, शिव धनुष है, इसे कोई नहीं तोड़ सकता है, ये वो करके। तो लक्ष्मण ने क्या बोला, तो इनका कहना था कि हमारे लिए तो सारे धनुष समान है। लक्ष्मण कहते हैं देख भाई यार परशुराम, तू शांत बैठ जा, हमारे लिए सारे धनुष समान है, ठीक है, इस धनुष को तोड़ने के लिए इतना क्रोधित नहीं होना चाहिए, ठीक है, इतना क्रोध तू हो क्यों रहा है। फिर सेकंड पॉइंट कहते हैं कि धनुष इतना अधिक पुराना होने के कारण टूट गया भाई, बहुत हल्का धनुष था। भाई हल्का तो नहीं था यार, भगवान शिव का धनुष था, हल्का तो नहीं था, लेकिन भगवान राम थे, तोड़ दिए, ठीक है। ये तीसरा नंबर इनका कहते हैं कि हमने बचपन में ऐसे बहुत धनुष तोड़े हैं, ये क्या धनुष है जिसके ऊपर तू इतना क्रोध कर रहा है, ठीक है। इनका चौथा पॉइंट है कि राम ने तो इसे हाथ भर लगाया था और धनुष पिट्टी था, टूट गया जल्दी। तो इस प्रकार से ये कहते हैं लक्ष्मण जी, किससे, परशुराम से, भाई तू क्रोध मत कर, इतना गुस्सा मत दिखा मुझे, ऐसे धनुष हमने बचपन में बहुत तोड़े हैं। नेक्स्ट कहता है कि लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषता बताई है, मतलब किस प्रकार का है कि वीर योद्धा को क्या होना चाहिए। तो ये कहते हैं कि वीर कुल का पालन करने वाले सूरवीर युद्ध भूमि में अपना पराक्रम दिखाते हैं। मतलब जो सूरवीर होते हैं वो केवल युद्ध भूमि में अपना ताकत दिखाते हैं, नहीं कि घर में घुस के और लड़ाई कर रहे हैं। नेक्स्ट कहता है कि बातें करते हुए स्वयं ही स्वयं का गुणगान नहीं करते हैं। मतलब अगर कोई बातें करता है तो वो अपने बारे में नहीं बताते कि अरे हम ये कर देंगे वो कर देंगे, नहीं भाई युद्ध भूमि में देखा जाएगा। तो इस प्रकार से वो वीर योद्धा के बारे में बताते हैं। नेक्स्ट कहता है कि चौपाई छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखो। अब बताओ कि चौपाई छंद क्या है, ये प्रश्न हमारा दसवां कहता है। आइए इसका आंसर हम दिखा देते हैं। देखो आप सबको पता ही होगा कि चौपाई में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है, ध्यान रखना। सबसे पहले याद रखो कि यह एक सममात्रिक छंद है, इसमें सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। अंत में गुरु होता है, ये जरूर नहीं है, लेकिन ये जरूर ध्यान रखना सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। इसका एक एग्जाम्पल, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई, बस इतना लिख दो, खत्म, ठीक है। एक एग्जाम्पल, एग्जाम्पल और भी देख सकते हो तुम गूगल से, जो तुमको इजी लगे वो तुम पढ़ लो। अथवा में क्या कहता है, अथवा में कहता है लक्ष्मण की बातें से परशुराम का क्रोध क्यों भाग गया। मतलब लक्ष्मण ने ऐसा क्या बोला कि इतने तो गुस्से से आए थे लेकिन अचानक क्षण भर में उनका क्रोध गायब हो गया। तो देखो लक्ष्मण ने क्या बोला था। लक्ष्मण ने परशुराम से विनम्रता पूर्वक बात करने की बजाय व्यंग वचनों का सहारा लिया। मतलब लक्ष्मण ने व्यंग मारने लगे, रे ये धनुष, अरे ये तो धनुष वैसे ही तोड़ देते हैं रे, अपन ने बचपन में खूब तोड़ी है, जिस तुम कहते हो, ठीक है।
उन्होंने परशुराम को कभी बड़ बोला, कभी अपनी प्रशंसा स्वयं करने वाला कहा। इससे परशुराम का क्रोध और भड़क उठा। एक सेकंड, प्रश्न में तो कहीं पे गड़बड़ था क्या? क्यों भग गया? भग गया नहीं था भाई, क्यों भड़क उठा था, ठीक है, भड़क गया, यहाँ पर भग गया नहीं भड़क गया था, ठीक है, वही तो भड़क गया था बेटा, देख लो। तो ये और गुस्से से बोल रहे थे, अरे तू यार कभी भी अपनी तारीफ करता है कि तू ये कर देगा वो कर देगा, कुछ कर नहीं पाएगा क्योंकि हम भी बैठे हैं, हम भी अयोध्या के राजा हैं, ठीक, इस प्रकार से उनको और गुस्सा दिला दिया था। नेक्स्ट हमारा ग्यारहवां नंबर कह रहा है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मा वाले को लोग कैप्टन क्यों कहते थे? तो देखो भाई साहब, ये इसका आंसर लिखा गया है, सेनानी ना होते हुए भी चश्मा वाले को लोग इसलिए कैप्टन कहते थे क्योंकि उनके मन में देशभक्ति और देश प्रेम की भावना बहुत ज्यादा भरी हुई थी, कूट कूट के। इतना ही नहीं, जब नेताजी का मूर्ति को देखे बिना चश्मा वाला तो उसने चश्मा भी जाके पहनाया। मतलब देश की क्रांतिकारी के प्रति अपार श्रद्धा थी, इसलिए लोग उन्हें कैप्टन कहते थे। बस इतना आपको लिखना है, इतना बड़ा आंसर मत लिखना, बहुत बड़ा है, मैंने तुमको शॉर्ट में बता दिया है। नेक्स्ट इसी के अथवा में कहता है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति को देखकर लेखक के मन में कौन सी कमी खटकी? मतलब ऐसा क्या लगा लेखक को कि इस चीज की कमी थी, तो आइए इसका आंसर भी देख लो। तो देखो भाई साहब, ये लिखा है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति को देखकर जब लेखक को मूर्ति पर चश्मा नहीं दिखा तो उन्हें चश्मा की कमी खटकी। मतलब उसने चश्मा नहीं देखा था तो उसे लगा कि यार चश्मा ही नहीं है, उसी की कमी खटकी थी। नेक्स्ट बारहवां नंबर, कैप्टन कौन था, वह मूर्ति के चश्मे को बार बार क्यों बदल देता था? तो देखो यार, कैप्टन की कहानी सुन लो। कैप्टन चश्मा वाला दुकान, चश्मा का दुकान रखा था और जब भी कोई ग्राहक आता था नेताजी की साइड देख के कहता था हमें ऐसे चश्मा चाहिए, तो नेताजी का चश्मा निकाल के लाके एक ग्राहक को दे देता था और नेताजी पर दूसरी चश्मा चढ़ा देता था। बस यही कहानी था, बाकी यहाँ से तुम देख लेना, मैं इतने, इतने तुमको आसान भाषा में बता दिया। नेक्स्ट कहता है अथवा में, नेताजी की मूर्ति का कौन सी कसर खटकी थी और क्यों? तो वही यार, मूर्ति पर किसकी कसर थी? चश्मे की। तो वही चश्मे की कसर बार बार खटक रही थी। बस इतना आंसर आपको लिखना है एकदम सरल भाषा में। नेक्स्ट हमारा तेरहवां नंबर कह रहा है कि भगत की पुत्र वधु उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी? तो ये लिखा है इसका आंसर, भगत की पुत्र वधु जानती थी भगत ही संसार में अकेले हैं, उनका, उनका एकमात्र पुत्र मर चुका है, वो बूढ़े हैं और और भक्त हैं, उन्हें घर बार और संसार में कोई रुचि नहीं है, अतः वे खाने पीने और स्वस्थ की ओर भी ध्यान नहीं दे पाएंगे। इसलिए पुत्र वधु सेवा भाव से उनके चरणों की छाया, छाया में अपने दिन बिताना चाहती थी। वह उनके लिए भोजन और दवा दारू का प्रबंध, प्रबंधन चाहती थी। दवा का भाई, दारू का नहीं, केवल दवा बस का, ठीक है, दारू मत लिखना।
दवा दारू, दारू मत लिखना। नेक्स्ट कहता है कि झिलमिल सितारों की रोशनी में नहाया गंतोक लेख, लेखिका को किस तरह सम्मोहित कर रहा था, तो इसका आंसर आप लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। मैं आपके आंसर का वेट करूंगा, सारे स्टूडेंट्स इसका आंसर देंगे कमेंट सेक्शन में लिख करके, और जो स्टूडेंट्स इसका सही आंसर देता है, सबसे पहले देता है, उसको मैं हार्ट दूंगा, ताकि सभी बच्चों को पता चल सके कि इनका आंसर हंड्रेड परसेंटेज सही है। नेक्स्ट कहता है चौदह नंबर, जयशंकर प्रसाद और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्यगत विशेषताएं लिखना है निम्न बिंदु पर, दो रचना, भाव पक्ष और कला पक्ष। तो आइए, एक हमारे पास पीडीएफ है जो कि बहुत ही शानदार पीडीएफ है, इसमें कक्षा दसवीं के सभी कवि हैं। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। क्या पूछा है हमसे, जयशंकर प्रसाद, ठीक। तो जयशंकर प्रसाद की दो रचना का एक ट्रिक देख लो, एक झलक, ठीक है, बाकी एक झलक का ये लिखा है, ए, ए से हो जाएगा एक, एक घूंट, का से हो जाएगा कामयानी, झा से झरना, ला से लहर और का से कंकाल, ठीक। अब इसकी काव्यगत विशेषताएं बोला है तो देखो भाव पक्ष कला पक्ष लिखना बेटा, ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और नेक्स्ट कहता है साहित्य में स्थान, तो ये रहा आपके सामने साहित्य में स्थान, ये लिख करके चले आना। नेक्स्ट कहता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक, तो इनकी रचना का ट्रिक दिया है आराधना तुलसी के गीत का, ठीक है, तो आराधना तुलसी से तुलसीदास, के से कुकुरमुत्ता, गी से गी, ए, गीता कुंज और गा से गीतिका, ठीक। और ये रहा इनकी काव्यगत विशेषताएं और ये रहा साहित्य में स्थान, ठीक है, इस प्रकार से ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट कहता है स्वयं प्रकाश और यशपाल की साहित्यिक विशेषता लिखना है निम्न बिंदुओं के आधार पर, ठीक है, दो रचना, भाषा और शैली, तो इस पीडीएफ में आपको सबका मिल जाएगा। राम वृक्ष बेनीपुरी का है ये, ठीक है, हमारे एग्जाम में पूछा है किस स्वयं प्रकाश, तो ये रहा स्वयं प्रकाश जी का, ये देखो रचना आसमां से सूरज निकला, ठीक है, तो ये इनकी रचनाएं हो गई, देख लीजिए अच्छे से। और इनका यशपाल जी का देख लो, ये रहा नेक्स्ट, झूठ हिंसा ज्ञान का पर्दा, ठीक, ये ट्रिक लिखा है। बाकी यहाँ पर ये इनकी रचनाएं हो गई याद करने का ट्रिक और साहित्य में स्थान, ठीक, बस इस प्रकार से आपको लिखना है, चारों आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट कहता है सोलवा नंबर कि निम्नलिखित मुहावरे का अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है। पहला नंबर कहता है अक्ल का दुश्मन, दूसरा नंबर कहता है अंगूठा दिखाना, तीसरा नंबर कहता है आग में घी डालना। देखो यार सबको पता है आग में घी डालना मतलब अत्यधिक क्रोधित होना होता है, अंगूठा दिखाना मतलब चिढ़ाना होता है, और अक्ल का दुश्मन मतलब जिसकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई हो। लेकिन एग्जाम में क्या लिखना है, ये रहा, ये देखो अक्ल का दुश्मन मतलब मूर्ख व्यक्ति, अंगूठा दिखाना मतलब धोखा देना, और ये फिर चिढ़ाना, और आंखों का तारा मतलब अत्यधिक प्यारा। तो ये पहला, तीसरा, छठवां, इसको, इसका फोटो क्लिक कर लो, यही आपको लिख करके आना है। चलिए आगे बढ़ते अथवा कहता है कि संधि और समास में अंतर लिखो। भाई साहब क्या है संधि, क्या है समास? सबको पता है कि दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होती है उसे संधि कहते हैं, और दो शब्दों का मिलन या फिर दो पदों का मेल समास कहलाता है। बाकी यहां पर देख लो सारे एग्जाम्पल लिखे गए हैं, ठीक है। संधि तीन प्रकार का होता है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग, और समास होता है छह प्रकार का, तत्पुरुष, कर्मधारय, ठीक है, द्विगु, द्वंद्व, और अव्ययीभाव और एक और कौन समास है आप बताइएगा हमें कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो इस प्रकार से समास की संख्या छह है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर कहता है कि भोलानाथ अपने साथियों को देख करके किसी सपना क्यों भूल जाता है? नहीं, यहाँ पर है भोलानाथ अपने साथियों को देख करके सिसकना क्यों भूल जाता है, ठीक है, सिसकना है, टाइपिंग मिस्टेक है, सिसकना क्यों भूल जाता है, ये प्रश्न पूछा गया। तो आइए इसका आंसर दिखा देते हैं कि भोलानाथ क्यों भूल जाता है कि हमें रोना है भाई, ठीक है। तो ये देखो, बाल सुलभ प्रकृति होती है, वे अपनी पसंदीदा वस्तुओं और रुचिगत क्रियाकलापों की ओर शीघ्र आकर्षित हो जाता है, इसी वजह से अपने साथियों को देखता है और रोना भूल जाता है। बस इतना लिखना है। नेक्स्ट कहता है अथवा मूर्ति पर लगे सरकंडे का चश्मा क्या उम्मीद जगाता था। सरकंडा मतलब ये होता है कि टूटा फूटा चश्मा जो लगा था वो क्या उम्मीद जगाता था, ठीक। तो आइए इसका आंसर देख लेते हैं। ये रहा आपके सामने, ये रहा, ये रहा प्रश्न, ठीक है, इसका आंसर यहां से आपको लिखना है। ये रहा, मूर्ति पर सरकंडे का चश्मा देखकर हलदार साहब को बहुत आनंदित हुए थे, है ना, मतलब बहुत आनंदित होते थे और भक्ति पर रोमांचित होते थे, ये उम्मीद जगाता था। इस प्रकार से कंप्लीट होता है। नेक्स्ट कहता है अठारह नंबर, अठारह नंबर कहता है निम्नलिखित काव्यांश का संदर्भ प्रसंग अर्थ लिखो। काव्यांश को ध्यान से देख लो, ठीक है, काव्यांश यहाँ पर मेंशन है तो इसी का आपको अर्थ लिखना है। और इसके अथवा में क्या दिया है, मधुबाला, तो इसे भी देख लीजिए। तो आइए इसका आंसर आपको दिखा देते हैं कि क्या लिख के आना है। तो ये, ये काव्यांश एक दिया है, ठीक है, तो इसका संदर्भ पढ़ लो, प्रसंग पढ़ लो, भावार्थ पढ़ लो ध्यान से, ठीक है, ये पढ़ना है। नेक्स्ट आपका जयशंकर प्रसाद वाले पाठ से है, आत्मकथ्य से, ठीक है, तो इसका ये रहा संदर्भ। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के आत्मकथ्य नामक कविता से लिया गया है और इसके कवि का नाम है श्री जयशंकर प्रसाद, ठीक, तो ये आपको लिखना है। ये रहा संदर्भ, प्रसंग और भावार्थ, गॉट it, इतना लिख के कंप्लीट करना है। नेक्स्ट आपको क्या दिया उन्नीस नंबर में, एक गद्यांश दिया है और गद्यांश का आपको सप्रसंग सहित अर्थ लिखना है। तो आइए देखते हैं गद्यांश का भी, गद्यांश को आप में आपका गद्यांश की क्या क्या लिखना है। तो गद्यांश से पहले ये वाला है, मूर्ति संगमरमर की थी, ठीक है, संदर्भ में लिखा है पूर्वानुसार, पूर्वानुसार मतलब ये वाला संदर्भ लिखना है, ये वाला, ठीक, क्योंकि इसी पाठ का ना, ये पाठ कौन सा है, नेताजी के चश्मा वाला पाठ से लिया गया है, ठीक, ये लिखना है। और प्रसंग और अर्थ देख लीजिए, ठीक है। इसके अथवा में क्या दिया है, नाना साहब, नाना साहब वाला दिखा देता हूं भाई, ये रहा नाना साहब का तृष्णा वाला, ठीक है, ये। अब इसका उत्तर पूरा देख, देख लो क्या लिखना है। ये संदर्भ में लिखा है पूर्वानुसार, तो पूर्वानुसार मतलब ये लखनवी अंदाज वाले पार्ट से लिया गया है, तो ये वाला लिखना है, ठीक, ये, ये लिखेंगे संदर्भ में और फिर प्रसंग और अर्थ आप देख लीजिए। चलिए इस प्रकार से कंप्लीट होता है। नेक्स्ट कहता है हमारा बीसवां नंबर, बीसवां नंबर कहता है कि नीचे दिए गए अपठित गद्यांश को पढ़ करके उत्तर देना है। गद्यांश को पढ़िए और प्रश्न का उत्तर दीजिए, जो कि बहुत ही सरल है। तो आप इस लोग इसके ट्राई करेंगे क्या, ट्राई जरूर कीजिएगा। चलिए कुछ कुछ हम बता देते हैं।
ताजमहल, महात्मा गांधी और दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र, इन तीनों, इन तीन बातों से दुनिया में हमारे देश की ऊंची पहचान है। मतलब किससे किससे? ताजमहल, महात्मा गांधी और लोकतंत्र, इन तीन चीजों, तीन चीजों से हम लोग की अलग ही पहचान है। ताजमहल भारत की अंतरात्मा की, उसकी बहुलता की एक धवल धरोहर है। तो क्या लिखा है, संसार में भारत के प्रसिद्धि का क्या कारण है? तो याद रखना, यहां से लिखोगे ताजमहल, महात्मा गांधी और लोकतंत्र, ये तीन है। तो ये होगा पहले का उत्तर कंप्लीट। नेक्स्ट कहता है गांधीवादी आज किस तरह के गांधी को चाहते हैं? तो देखो आगे लिखा है गांधीवादी उस गांधी को चाहते हैं जो सुविधाजनक है। तो यहां से आंसर लिखेंगे, उस गांधी को चाहते हैं जो कि सुविधाजनक है, इतना लिख के रहा दूसरे नंबर का, ठीक है। वैसे मैं यहाँ पे पेन लिया हूँ, बाकी मैं पेन कभी नहीं चलाता पेपरों में या फिर किसी किताबों में, मैं हमेशा पेंसिल का यूज करता हूँ। नेक्स्ट कहता है, इसलिए मैं बहुत बच बच के चला रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट कहता है कि हमारे देश के लिए ताजमहल का क्या महत्व है, आज इसे किस स्थिति से गुजरना पड़ रहा है। तो देखो भाई, ये इसका भी आंसर मिल जाएगा आपको यहीं पे। पर आज असुविधाजनक गांधी का ठीक है, हम्म, विडंबना उत्पन्न होती है, लेकिन ठीक है भाई साहब, देखो हमारे, हमारे यहाँ ताजमहल क्या है, ठीक है, हमारे यहाँ ताजमहल का क्या महत्व है, तो ताजमहल एक धरोहर है, ठीक है, ताजमहल भारत की अंतरात्मा है, ठीक है, उसे बहुलता की एक धवल धरोहर है, यह सांकेतिक का आज खतरा है, ठीक है, आज किसी स्थिति को गुजरना पड़ रहा है तो खतरे में है। तो ये यहाँ से लिखोगे, यहाँ से जाओगे, यहाँ से स्टार्ट करोगे तीन नंबर का उत्तर और यहाँ पे जाके कंप्लीट करोगे खतरे तक, ठीक। नेक्स्ट कहता है कि राजनीतिज्ञ किस गांधी की आकांक्षा रखते हैं, तो भाई साहब देख लीजिए ना किस गांधी की, सुविधाजनक गांधी की। वास्तव में आज कैसे गांधी की जरूरत है, तो आगे लिखा है कि राजनीति उस गांधी को चाहते हैं जो और भी सुविधाजनक हो। आज इस असुविधाजनक गांधी का पुनः आविष्कार करना चाहिए जो कि कड़वे सच बताए, बस। तो ऐसे गांधी जी जो कि कड़वा सच बताए, ठीक है। तो ये हो गया आपके चौथे का उत्तर। नेक्स्ट कहता है जमाना बदलने के लिए क्या आवश्यक है और हम इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो इसका आंसर आपको नीचे कहीं मिल जाएगा, पढ़ना पड़ेगा। ये देखो, यह हमारा जमाना है, लेकिन अगर हम अपने, आप, अगर हम अपने पर विश्वास रखते हैं और अपने पर स्व-, अपने पर स्वराज लाएं तो हमारा जमाना बदल जाएगा। बस इतना आपको लिखना है, इस प्रकार से कंप्लीट होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम, हमारा कहता है प्रश्न क्रमांक इक्कीस, वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए माताजी और पिताजी को पत्र लिखना है। तो इसका आंसर प्लीज स्टूडेंट आप स्वयं फाइंड कीजिएगा, आपके लिए एक मैं होमवर्क देता हूं। नेक्स्ट कहता है इसी के अथवा में शाला शुल्क माफी के लिए आर्थिक कारण बताते हुए अपने प्राचार्य जी को पत्र लिखना है कि प्राचार्य जी हम तो बहुत गरीब हैं, पैसा नहीं दे पाएंगे, इसलिए पैसा स्वयं भर देना जेब से। तो इसका आंसर ये रहा बेटा, यहां पूरा यहां तक लिख के कंप्लीट करना है, समझ गए। नेक्स्ट कहता है पर्यावरण सुरक्षा के विषय में माँ बेटे के बीच संवाद लिखिए, मतलब माँ और बेटे आपस में बात कर रहे हैं पर्यावरण सुरक्षा को लेकर के, वो आपको लिखना है। तो बेटा ये भी आपको दिखा देता हूं पर्यावरण सुरक्षा को लेकर के, ये रहा भैया, देख लो ये रहा, ठीक है। बाकी एक बार तुम पढ़ लेना, संवाद अपने शब्दों में लिखना, अपने भाषा में। ये समझना जब भी संवाद लिखने के लिए आए तो ऐसा समझो कि हम मतलब तुम और तुम्हारी माँ दोनों लोग बातचीत कर रहे हो तो क्या क्या बात करोगे वो लिख देना, ठीक। तो इस प्रकार से संवाद कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है कि विषय पर रूपरेखा सहित निबंध लिखना है, मतलब पहले रूपरेखा लिखना है फिर निबंध, तो कोई भी लिख सकते हो, है ना, जो भी आपको अच्छा लगे तो लिख लेना। ये निबंध तो सबके पास होगा, सबके पास जो जो परीक्षा अध्ययन परीक्षा बोध है उसके पीछे निबंध दिया होता है, देखो इसमें भी दिया होगा, ठीक। तो वहां से आप निबंध उठा लेना। देखो संवाद लेखन है, ठीक है, ये देखो ये आ गया निबंध सेक्शन, ठीक। निबंध दिया रहता है तो निबंध प्लीज आप देख लेना, क्योंकि निबंध मैं नहीं दिखा रहा हूं। इस प्रकार से पूरा का पूरा आपका सेकंड सेट का क्वेश्चन पेपर होता है कंप्लीट। इसका पार्ट फर्स्ट मैं कल अपलोड कर दिया था, आज मैं दे दिया हूं पार्ट सेकंड। अब इसके बाद आपको कहीं नहीं भटकना है, इसके बाद बढ़िया से मन ला करके इसी पेपर को, दोनों सेट को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। अगर एक भी क्वेश्चन छूट जाए ना तो बताना, एक भी नहीं छूटे, गारंटी के साथ कहता हूं, डंके की चोट पे कहता हूं। और यह प्रश्न पत्र मेरे द्वारा बनाया गया है और यहां से पूरे क्वेश्चंस आएंगे, गारंटेड है। चलिए स्टूडेंट्स, मैं वीडियो को करता हूं एग्जाम के लिए ऑल the best. खुश रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए।